नमस्कार दोस्तों, भारत के अंदर एक नया यूनिफाइड टैरिफ स्ट्रक्चर अनाउंस किया गया है फॉर द नेचुरल गैस। आप यहां पर न्यूज में देख सकते हो, downstream oil regulator PNGRB simplifies gas pipeline tariff. सबसे पहले मैं आपको इसमें बता दूं कि डाउनस्ट्रीम क्या होता है। देखिए, एक होता है अपस्ट्रीम, दूसरा होता है डाउनस्ट्रीम। अपस्ट्रीम का मतलब यह हुआ कि जहां पर नेचुरल गैस का प्रोडक्शन किया जा रहा है, या फिर आप क्रूड ऑयल के केस में भी कह सकते हो कि उसको अपस्ट्रीम कहते हैं जहां पर इसका प्रोडक्शन हो रहा है, तो उससे रिलेटेड जो टैरिफ होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, उसको अपस्ट्रीम में कहते हैं। जब उसका डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है स्टेट्स के अंदर, शहरों के अंदर, उसको डाउनस्ट्रीम कहते हैं। तो डाउनस्ट्रीम के लिए जो हमारे देश के अंदर रेगुलेटर है, इसका नाम है PNGRB, that is petroleum and natural gas regulatory board, जो कि इन सारी चीजों को देखती है। तो इन्होंने एक नया टैरिफ स्ट्रक्चर निकाला है जिसको यूनिफाइड कहा जा रहा है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ये पूरा मामला है क्या, कौन सा नया टैरिफ स्ट्रक्चर है, किसको इससे फायदा होगा, किसको नुकसान होगा, सब कुछ जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq लैब के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो जैसा कि मैं आपसे बता रहा था कि PNGRB, that is petroleum and natural gas regulatory board, इन्होंने नोटिफाई किया है एक नया tariff structure for 14 natural gas pipelines. देखिए, जितने भी पाइपलाइंस हैं हमारे देश के अंदर, पाइपलाइन क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि यहां पर बॉम्बे हाई बेसिन के बारे में आपने सुना होगा, तो वहां पर से नेचुरल गैस का प्रोडक्शन किया जाता है। अब प्रोडक्शन किया जाता है, उसको पहुंचाने के लिए, देश भर में पहुंचाने के लिए आपको प्रॉपर नेटवर्क चाहिए, तो उसी को पहुंचाने के लिए पाइपलाइन की आवश्यकता पड़ती है, तो वो पाइपलाइन हो गया। वैसे यहां पर आपने केजी बेसिन के बारे में सुना होगा, that is Krishna Godavari basin, वहां पर भी प्रोडक्शन होता है, तो उसको भी पहुंचाने के लिए चाहिए होता है। तो ये जो पाइपलाइंस हैं दोस्तों, वो पूरे देश के अंदर आपको बिछे हुए देखने को मिलेंगे और भी कई सारा काम चल रहा है अलग अलग जगह पर, ताकि हर जगह से इसको कनेक्ट किया जा सके। लेकिन अभी के लिए बताया गया है कि PNGRB ने कहा है कि 14 नेचुरल गैस की जो पाइपलाइंस हैं उसमें से जो भी गैस का ट्रांसफर किया जाएगा उसका जो टैरिफ होता है, मैं यहां पर नेचुरल गैस के रेट की बात नहीं कर रहा हूं, उसके ट्रांसपोर्टेशन की बात कर रहा हूं, यह ध्यान रखिएगा। तो उसके ट्रांसपोर्टेशन का जो कॉस्ट आता है उसको यूनिफाई किया जाएगा, एक नया ट्रांसपोर्टेशन का जो टैरिफ है वो आपका लाया गया है। इसकी वजह से बताया जा रहा है कि जो नेचुरल गैस के यूजर्स हैं उनको कॉस्ट जो है अब कम पे करना पड़ेगा। ऑब्वियस सी बात है, जैसे कि सब्जी आता है हमारे घर तक, तो सब्जी जब आता है एक तो वेजिटेबल का कॉस्ट होता है और वेजिटेबल को ट्रांसपोर्ट करने का कॉस्ट होता है, दोनों को मिलाकर आप पे करते हो। तो वैसे ही यहां पर अगर आपका ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट कम आएगा तो जो नेचुरल गैस के यूजर्स हैं ओवरऑल उनका नेचुरल गैस का कॉस्ट कम आएगा। तो यहां पर स्पेशली बताया जा रहा है कि जो लोग दूर रहते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो कि ज्यादातर वेस्टर्न कोस्ट से जो Natural gas है वो आपका ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो यहां पर यूपी में कोई रह रहा है, बिहार में है, तो इस तरह से जहां जहां पर यूजर्स हैं स्पेशली नॉर्थ ईस्ट के अंदर, तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि जो कॉस्ट है उसमें अब कमी आने वाली है। तो इसीलिए ये सारी चीजें की जा रही हैं। अब यहां पर चेंज क्या होने वाला है, जब मैं कहता हूं न्यू यूनिफाइड टैरिफ स्ट्रक्चर, पहले क्या होता था, जैसे कि आप इस पूरे मैप में देख सकते हो कि आपको अलग-अलग पाइपलाइंस देखने को मिलेंगी। जैसे कि कोई बिहार में बैठा हुआ है, पटना में है, उसको यहां पर गैस चाहिए, ठीक है, तो पहले क्या होता था कि यहां से पाइपलाइन के थ्रू एक जगह गैस पहुंचता था, फिर दूसरा पाइपलाइन का यूज होता था, यूपी से होते होते फिर चौथे पाइपलाइन का यूज होता था। ऐसे करते करते क्या है कि जो गैस का कॉस्ट है वो ज्यादा आता था, हर एक पाइपलाइन के लिए आपको अलग-अलग कॉस्ट देनी पड़ती थी। अब यहां पर ऐसा नहीं होगा, यहां पर एक यूनिफाइड स्ट्रक्चर बनाया जा रहा है। अब ये यूनिफाइड स्ट्रक्चर क्या है, जहां से भी आपने गैस मंगाया है अगर उसका जो डिस्टेंस है वो 300 किलोमीटर के अंदर है तो उसके लिए एक सिंगल टैरिफ लगेगा। आ रहा है समझ में? जहां से भी सपोज यहां पर आप देख सकते हो कि दहेज एलएनजी टर्मिनल है, यहां से गैस पहुंचा जा रहा है, तो अगर उसका डिस्टेंस 10 किलोमीटर हो या फिर 299 किलोमीटर हो, डजेंट मैटर, अगर वो 300 किलोमीटर के अंदर है तो यहां पर एक सिंगल कॉस्ट लगेगा, ठीक है। और अगर जो डिस्टेंस है वो 300 किलोमीटर से ज्यादा हो जाता है तो यहां पर उसके लिए दूसरा कॉस्ट लगेगा। मतलब सिर्फ दो कॉस्ट अब लगाए जाएंगे, एक, एक डिस्टेंस के लिए होगा 300 किलोमीटर से कम और दूसरा होगा 300 किलोमीटर से ऊपर के डिस्टेंस के लिए। अब ध्यान रखिएगा, मैं जब ये कहता हूं इसका मतलब ये मैं कस्टमर्स की बात नहीं कर रहा हूं, आपके घर में जो Natural Gas पहुंचता है, दिल्ली में स्पेशली जो लोग रह रहे हैं, आपको पता है कि घरों में आजकल काफी हद तक जो Natural Gas की पाइपलाइंस हैं वो बिछ चुकी हैं। मैं डायरेक्टली उनकी बात नहीं कर रहा हूं। सबसे पहले क्या होता है कि यहां पर जो सिटी के डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं स्पेशली उनकी मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि दिल्ली में सपोज यहां पर कोई बैठा है जो कि यहां पर गैस सप्लाई कर रहा है अलग-अलग घरों में, तो ये जो डिस्ट्रीब्यूटर है उसके लिए ये सस्ता पड़ जाएगा, मैं उसकी बात कर रहा हूं। ऑब्वियस सी बात है उसके लिए सस्ता पड़ेगा, मतलब एक तरह से अल्टीमेटली उसको क्या करना पड़ेगा, जो बेनिफिट है वो कंज्यूमर को पास ऑन करना पड़ेगा। तो इस तरह से कंज्यूमर को भी फायदा होगा। अब ये सारी चीजें इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है दोस्तों, क्योंकि भारत सरकार के द्वारा कोशिश किया जा रहा है कि जो हमारा कंजम्पशन है Natural Gas का उसको बढ़ाया जाए। स्पेशली अभी के कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखोगे जितना भी एनर्जी का कंजम्पशन किया जाता है भारत के अंदर, उसमें से अभी Natural Gas का जो परसेंटेज है वो बहुत कम है, इट इज जस्ट अराउंड 6.2%। लेकिन अगर हमें इसको बढ़ाना है तो यहां पर भारत सरकार कोशिश कर रही है 2030 तक 15% लाया जाए। 15% भी अगर आप देखोगे कोई बहुत ज्यादा नहीं है। Natural Gas की कंजम्पशन ज्यादा हो ये बेटर होता है, चाहे एनवायरमेंट के पर्सपेक्टिव से, कॉस्ट के पर्सपेक्टिव से, हर एक पर्सपेक्टिव से अगर आप देखेंगे तो Natural Gas एक बेटर मीडियम होता है एनर्जी को कंजम्पशन, एनर्जी कंज्यूम करने का।
दूसरा यहां पर आपके मन में क्वेश्चन आएगा, इससे किसको किसको फायदा होगा। तो देखिए, एक तो फायदा ये होगा कि जो इन्वेस्टमेंट है आपका पूरे गैस के ट्रांसमिशन इंफ्रास्ट्रक्चर में वो बढ़ेगा। कैसे बढ़ेगा? क्योंकि अगर अल्टीमेटली आप सोचो, जब सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूटर को इससे फायदा होगा, कंज्यूमर को फायदा होगा, तो लोगों को लगेगा ना कि ये नेचुरल गैस सस्ता पड़ रहा है, तो यहां पर लोग उसकी डिमांड ज्यादा करेंगे, डिमांड ज्यादा करेंगे तो यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत होगी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ओवरऑल जो यहां पर जो इन्वेस्टमेंट है गैस ट्रांसमिशन में, इंफ्रास्ट्रक्चर में, वो यहां पर काफी हद तक बढ़ने वाला है। और स्पेशली यहां पर फायदा उनको होगा, जैसे मैंने बताया नॉर्थ ईस्ट में जो लोग रह रहे हैं, क्योंकि अभी तक अगर आप देखोगे क्या होता था कि जितना कॉस्ट होता था नेचुरल गैस का उतना ही सेम प्राइस, अगर सपोज नेचुरल गैस का कॉस्ट है फिफ्टी रुपीज, तो नॉर्थ ईस्ट में रह रहे जो लोग हैं उनके लिए यहां पर जो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है वो भी लगभग पचास रुपए हो जाता। तो आप सोच के देखो कॉस्टिंग कितनी ज्यादा हाई हो जा रही है, टैरिफ ही ऑलमोस्ट डबल हो जा रहा है। तो इसके लिए यहां पर स्पेशली जो लोग दूर रह रहे हैं उनको काफी फायदा होने वाला है इस बार। लूज कौन करेगा, यहां पर नुकसान किसको होगा? डेफिनेटली नुकसान होने वाला है दोस्तों उन कंपनीज के लिए जिन्होंने क्या किया था, जैसे कि फर्टिलाइजर की कंपनीज हैं। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, नेचुरल गैस का सबसे ज्यादा कंजम्पशन अगर आप देखोगे आज के डेट में तो फर्टिलाइजर कंपनीज के द्वारा किया जाता है। तो फर्टिलाइजर कंपनीज ने क्या किया है कि अपना जो प्लांट है उसको नेचुरल गैस के पास ही बना दिया है। मतलब कि आपको मैं दिखा दूं, जैसे कि ये आपको अलग-अलग टर्मिनल्स दिख रहे हैं, ये जो दहेज वाला एलएनजी टर्मिनल हो गया, दाभोल एलएनजी टर्मिनल हो गया, इसी के पास इन्होंने अपने प्लांट्स बना रखे हैं ताकि उनका जो कॉस्टिंग है टैरिफ का वो कम आ सके। लेकिन अब क्या होगा, अब ऐसा होगा नहीं, क्योंकि अगर आपका डिस्टेंस 300 के बीच में है तो यहां पर सभी के लिए सेम होगा। जो, जो प्लांट 300 किलोमीटर तक खोल रखा है, जिसका प्लांट चाहे 15 किलोमीटर के अंदर हो, सभी के लिए सेम टैरिफ लगेगा। तो यहां पर उनका कॉस्ट बढ़ने वाला है, तो ये लूज करेंगे। इनफैक्ट यहां पर मैं आपको बता दूं, जो इंडस्ट्रीज बॉडी है उन्होंने इस पर्टिकुलर प्रपोजल को एक तरह से क्रिटिसाइज किया है। इनफैक्ट अगर आप देखोगे जो मिनिस्ट्री ऑफ फर्टिलाइजर है उन्होंने भी यहां पर बोला है, मिनिस्ट्री ऑफ फर्टिलाइजर ने, कि यहां पर जो सरकार का बर्डन है फर्टिलाइजर का, सब्सिडी का, वो बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ जाएगा? क्योंकि फर्टिलाइजर का कॉस्ट बढ़ेगा और आपको पता है कि सरकार काफी हैवी सब्सिडी देती है फर्टिलाइजर को के ऊपर। तो राइट, तो यहां पर जो यूरिया का कॉस्ट है स्पेशली वो बढ़ने वाला है अगर ऐसा यहां पर ये प्रपोजल सक्सेसफुल हो जाता है, क्योंकि ये आ चुका है, नोटिफाई तो किया गया है, लेट्स सी कि कब तक ये इंप्लीमेंट किया जा सकता है। लेकिन यहां पर आप, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि मेन लॉस किसको होगा, फायदा किसको होगा। इसके अलावा यह भी मैं आपको बता दूं कि जो मल्टीपल पाइपलाइंस के थ्रू ऑपरेटर्स होते थे, जैसे कि जैसे कि मैं आपको यहां पर बता रहा था, पटना में कोई बैठा है या फिर उत्तर प्रदेश में कहीं पर कोई बैठा है, जगदीशपुर में कोई बैठा है, तो यहां पर जो, जो आपका ट्रांसपोर्टेशन होता था वो कई सारे पाइपलाइंस के थ्रू होता था। तो पहले यूजर्स को अलग-अलग पेमेंट करना होता था। यहां पर यूजर मतलब जो सिटी डिस्ट्रीब्यूटर है, मैं उसकी बात कर रहा हूं, ठीक है, तो उसको अलग-अलग पेमेंट करना होता था, यहां से यहां तक कॉस्ट आया कितना, फिर यहां से इधर कितना कॉस्ट आया, ठीक है। लेकिन अब क्या होगा कि वो सिर्फ सिंगल पेमेंट करेगा, बाकी का ये जो कॉस्ट है दोस्तों वो वो बाकी के जो ट्रांसपोर्टर हैं जिन्होंने पाइपलाइंस बिछा रखी हैं उनको आपस में ये बांटना होगा। सपोज जो कंज्यूमर है, सिटी डिस्ट्रीब्यूटर है, उसने हजार रुपए पेमेंट कर दिया, अब इस हजार रुपए में ये आपस में ही बांटेंगे, ऐसा यहां पर बताया गया है नोटिफिकेशन के अंदर। लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम भी आ सकती है, लीगल चैलेंजेस भी आ सकते हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि इसमें कई सारे कंज्यूमर्स ऐसे हैं जो कि लूज करेंगे, जैसे कि फर्टिलाइजर कंपनीज हो गई, उनको यहां पर लॉस होगा। और कई कई बार यह देखने को मिला है कि ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग रिजीम है उसके अंदर कम प्राइस के ऊपर ही ऑलरेडी एग्रीमेंट हो रखा है कई सारे कंपनियों का, मतलब कि पांच साल का, दस साल का ऐसे एग्रीमेंट हो जाता है कि इतने साल तक जो कॉस्ट है हमारा ट्रांसपोर्टेशन का वो आपको, हम आपको इतना ही पेमेंट करेंगे। लेकिन यहां पर अब कॉस्ट बढ़ेगा तो वो लोग क्या करेंगे, कोर्ट में जाएंगे, तो यहां पर लीगल चैलेंजेस भी फेस करने पड़ सकते हैं। तो ये है पूरा मामला दोस्तों। जाने से पहले यहां पर मैं आपको और बता दूं कि Natural Gas का जो प्रोडक्शन है, सोर्स है, आपको भारत के अंदर आपको कई जगह देखने को मिलेगा, जैसे कि हजीरा हो गया, मुंबई का ऑफशोर प्लांट हो गया, केजी बेसिन हो गया, नॉर्थ ईस्ट रीजन में भी असम और त्रिपुरा में भी कई जगह फाइंड आउट किया गया है Natural Gas. इसके अलावा यहां पर 2018-19 में अगर आप देखोगे जो डोमेस्टिक गैस का प्रोडक्शन है, it was around 90 million metric standard cubic metre per day के हिसाब से प्रोडक्शन किया गया था। इंपोर्ट भी हम दोस्तों कराते हैं काफी बड़ी मात्रा में, लगभग आप कह सकते हो 50% हम डोमेस्टिक में अपना निकाल लेते हैं और 50% हमें जो कंजम्पशन है वो बाहर से मंगाना पड़ता है। स्पेशली कतर जो है, कतर सबसे बड़ा देश है जहां से हम यहां जो Natural Gas है उसको मंगाते हैं। अब इसमें होता क्या है बेसिकली कि जब भी हम इंपोर्ट कराते हैं वो लिक्विफाइड फॉर्म में होता है। इसीलिए मैंने अभी आपको जस्ट बताया ना यहां पर कि ये जो एलएनजी टर्मिनल है, एलएनजी क्या होता है, लिक्विफाइड Natural Gas टर्मिनल। अब ये क्या करता है कि सपोज कतर से कोई गैस आया, गैस के फॉर्म में नहीं आता है Natural Gas, वो बेसिकली लिक्विड फॉर्म में आता है। तो इसको गैस में कन्वर्ट कन्वर्ट करने के लिए अलग-अलग हमें यहां पर टर्मिनल्स लगाने पड़ते हैं। तो दहेज के अंदर टर्मिनल है, हजीरा हो गया, कोची, कोची के अंदर दो टर्मिनल है, मुंद्रा हो गया, एनोर। तो इस तरह के आपको टर्मिनल देखने को मिलेंगे जो यहां पर कन्वर्ट कर देते हैं लिक्विड से गैस के फॉर्म में। उसके बाद आप यहां पर जो कंजम्पशन पैटर्न है भारत का आप देख सकते हो कि यहां पर सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन में कितना कंजम्पशन है। फर्टिलाइजर में आप देखिए, जैसा मैं बता रहा था, सबसे ज्यादा कंजम्पशन होता है, राइट। तो इसके अलावा यहां पर आप पिछले कई वर्षों से जो हमारा इंपोर्ट है वो बढ़ता गया है। पहले आप देखोगे डोमेस्टिक का प्रोडक्शन से हमारा कंजम्पशन हो जाता था, लेकिन अब हम इंपोर्ट काफी कराने लगे हैं। अब आप यहां पर देख सकते हो तो लगभग 50% इंपोर्ट होता है और 50% आप कह सकते हो डोमेस्टिक में प्रोडक्शन हम कर लेते हैं। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था new unified tariff structure for natural gas के बारे में आपको पता चल गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं रिगार्डिंग PNGRB, जो मैंने अभी आपको जस्ट मेंशन किया। लेट्स सी कि आप इसको कर पाते हो कि नहीं। दो स्टेटमेंट हैं इससे रिलेटेड। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हो, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.